नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल कलर का एक बहुत खुबसूरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप चाहें तो जर्न स्वेटरन बनाए लेडिस प्रोजेक्ट में या बच्चो के प्रोजेक्ट में डालें ये सब में बहुत ही अच्छा लएगा इसे बनाने के लिए हमें छे के मल्टिपल फंदे चाहिए हम ऐसे छे-छे फंदे गिने तो लास्ट में एक भी फंदा बचना नहीं चाहिए तो मैंने सलाई में अठारा फंदे डाले हैं 18 स्टिचर पॉडर बनाने के बाद ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से तो पहली लाइन में हम सब फंदे सीधे बुल लेंगे तो पहली लाइन में सब फंदे हमने सीधे बुल लिए अब ये तीसा लाइन है और सामने से तो तीसरी लाइन में सभी फंदे सीधे बुने जाएंगे और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे तो हमने चार लाइन बुना पहली लाइन में सभी फंदे सीधा दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे तीसरी लाइन में सभी फंदे सीधे और चौती लाइन में सभी फंदे उलते तो बार्डर बनाने के बाद हमने चार लाइन बुन लिया अब ये हमारा पांचवा लाइन है और सामने से तो सभी फंदो को हम सलाई में दो बारून लपेटे हुए सीधा बुनेंगे सबी फंदों को सलाई में दो बार उनला पेटेंगे एक दो और सीधा बुलनेंगे एक दो और सीधा बुलनेंगे तो सबी फंदों को हमने सलाई में दो बार उनला पेटे हुए सीधा बुलन लिया और ये डिजाइन का छठा लाइन है और रॉंग साइड तो हम छे फंदों को खोलेंगे एक दो तीन चार पान छे और इन्हें हम दाइने सलाई में ले लेंगे ये हमारे ऐसे क्रॉस हो गया अब इसको 22 लाई में चढ़ाएंगे और सबी फंदों को उल्टा बुलनेंगे एक एक फंदों को लेके हम उल्टा बुलनेंगे तो हमने छे फंदों को उल्टा बुलने लिया अब नेक्स्ट हम छे फंदे खोलेंगे एक दो तीन चार पांच और छे अब इन छे फंदों को हम 22 लाई में ले लेंगे और अब देखें पीछे के तीन फंदों को इसके अंदर से निकाल दिया अब इसे हम 22 लाई में चरहा देंगे और छे फंदों को उल्टा बुलनेंगे अब देखिए नेक्स्ट छे फंदों को हम खोलेंगे और इसे दाइनी हाथ में रहने देंगे अब यहाँ आप ध्यान देजेगा पहले छे फंदे को हमने दाइनी हाथ में लिया और एक दो तीन को के अंदर से चार पांच ये को निकाला दूसरे अगले छे फंदों को हमने 22 हाथ में लिया 25 लाई पे लिया और चार पांच छे के अंदर से एक दो तीन को निकाला है यहाँ देखिए इसका ये अपोजिट है तो इसको आप ध्यान देजेगा अब ये जो है इस साइड में आया है यानि की चार पांच छे जो है उपर से गया है तो अब नेक्स छे फंदों को हम दाइनी स्लाई में लेंगे और एक दो तीन को उठाएंगे और चार पांच छे को इसके अंदर से निकालेंगे यह हमने तीन फंदों को इसके अंदर से निकाल लिया अब इन्हें 22 लाइं में चाहा देंगे और 6 फंदों को हम उल्टा बोल देंगे अब यहां ध्यान दीजे यह फंदे इस साइड में गया हैं और यह फंदे इस साइड में देखिए यह फंदे इसके अपोजिट में है अब फिर हम चार लाइन बुनेंगे यानि आगे से सब्वी फंदे पूनेंगे और पीछे से सबिफंदे उल्टे देख़िए हमने چार लाइन बुन लिया का यानि सात में और गयार्मारा लाइन उल्ता बन लाइन उल्ता बन लिया, तो सलाहे में दो बार उन लपेटते हुए हम सभी फंदो को सीधा बूलेंगे तो सलाई में दो बार उन लपेटते हुए हमने सभी फंदो को सीधा बूल लिया और अब ये 12 हमार लाइन है और wrong side तो हम 6 फंदो को खोलेंगे 1 2 3 4 5 6 और अब की हम इन्हें 22 लाइं में ले लेंगे पहले यहाँ पे छटे लाइन में हमने इन्हें 22 लाइं में लिया था और तीन फंदों को पहले दूसरे तीसरे को के अंदर से हमने चौते पांच में छटे को निकाला था लेकिन अब की हम इसे अपोजित करेंगे यानि कि इसे 22 लाए में लेंगे और चौते, पांचमें और छटे फंदे के अंदर से पहले दूसरे तीसरे को निकालेंगे हमें यहां के अपूजित इसे करना है तो अब इन्हें 22 लाए में ले लेंगे और 6 फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे छेफंदों को हमने उल्टा बुन दिया अब नेक्स्ट छेफंदे हम खोलेंगे और इसके हमें इन छेफंदों को इस डिजाइन के अपोजित करना है यानि अब की इने हम दाइनिस लाइं में लेंगे और पहले दूसरे तीसरे के अंदर से चोथे पांच में छठे को निकालेंगे अब इने वापस 22 लाइं में लेंगे और सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे तो हमने 6 फंदों को उल्टा मुल लिया देखिए एक इधर से जा रहा है दूसरा एक दाहिनी हो जा रहा है तो दूसरा बाई हो जा रहा है अब नेक्स 6 फंदों को हम खुलेंगे और इन 6 फंदों को हम 22 लाई में ले लेंगे और देखिए हमको इस डिजाइन के अपोजिट इने करना है यानि कि पाँच में चौथे पाँच में छटे के अंदर से पहले दूसरे तीसरे को ऐसे निकाल लेना है और फिर इन्हें 22 लाई में चढ़ा कर सबी फंदों को उल्टा बूलना है तो देखिए फ्रेंट्स हमारा डिजाइन त्यार है 12 लाईन का ये रिपीटेड डिजाइन है और फिर इन्ही 12 लाईनों को उपर उपर बनाते जाना है यानि अब फिर 13 लाईन से हमारा एक पहला लाईन शुरू हो जाएगा 12 लाईन कमप्लीट होने के बाद फिर एक से 12 लाईन हम बनाएंगे तो ये खुपसूरसा डिजाइन बनता चला जाएगा अगर देखिए एक बार ये अभी यहां ध्यान दीजेगा इस बात का आपको ध्यान रखना होगा परना डिजाइन चेंज हो जाएगा और उसकी सारी खुपसूरती खतम हो जाएगी तो आपको डिजाइन ध्यान से बनाना है तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है सामने से देखे ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा आशा है आपको डिजाइन पसंद आया होगा यदि आपको डिजाइन अच्छा लगा हो मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो क्रिपया वीडियो को लाइक कीजिए इसे अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में शेयर कीजिए थैंक्स फर वाचिंग